दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों थंबनेल पर देख पा रहे हैं, आज एक लेटेस्ट मुद्दे पर आपसे चर्चा करने वाले हैं लेखपाल भर्ती रिजल्ट अपडेट पर। दोस्त, अगर देखा जाए लेखपाल भर्ती परीक्षा के रिजल्ट का आप बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, ठीक है, देख पा रहे हैं 12 जनवरी मीन्स आज की बड़ी अपडेट हम आपके बीच में शेयर कर रहे हैं। लेखपाल भर्ती परीक्षा के रिजल्ट के संदर्भ में निकल कर आ रही है। लगातार अगर देखा जाए कॉमन अंक के बारे में आप पूछ रहे हैं कि आखिरकार कॉमन अंक हम सभी को कितना मिल सकता है, कोर्ट केस अपडेट क्या है, पंद्रह हजार संदिग्ध का मामला क्या है, इन सभी मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। एक और भी आपके कमेंट आते हैं कट ऑफ को लेकर। कट ऑफ को लेकर आपको थोड़ी सी दुविधाएं जरूर हैं कि आखिरकार इस भर्ती परीक्षा में हमारी कितनी कट ऑफ जा सकती है, ठीक है। तो इन सभी मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। एक पेपर कटिंग आपके बीच में वायरल की जा रही है इस कॉमन अंक के मसले पर, तो इन सभी मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। मैं निवेदन आप सभी से करना चाहूँगा कि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सबसे पहले हम आपको एक अपडेट से वायरल जो है रूबरू कराते हैं जो निकल कर आ रही है। देखिए आपके समक्ष अपडेट लगी है, आप देख पा रहे हैं। इसके अंतर्गत आपसे कहा जा रहा है कि लेखपाल भर्ती की उत्तर कुंजी पर उनहत्तर हजार आपत्तियां। अब आप सभी को पता है सौ प्रश्नों की श्रृंखला में अगर उनहत्तर हजार प्रश्नों पर आपत्तियां दर्ज कराई जा रही हैं तो जाहिर सी बात है आप खुद इतने समझदार हैं कि पेपर किस स्तर से आपके लिए बनाया जा रहा है, ठीक है। प्रत्येक लगभग प्रत्येक प्रश्न के उत्तर पर जताई गई आपत्ति, ठीक है। यहाँ देखिए, अच्छा एक चीज़ मैं आपसे अगर बताऊं तो जो आपकी आपत्ति दर्ज कराने का शुल्क रखा गया था इस लेखपाल भर्ती प्रक्रिया पर, वह जो है जो एक भी पैसे उसमें नहीं लिए जा रहे थे, ठीक है। अगर देखा जाए तो इस वजह से अधिकतर अभ्यर्थियों ने किसी को किसी भी प्रश्न पर डाउट अगर हुआ तो वो प्रत्येक प्रश्न पर आपत्ति दर्ज कराया, ठीक है। अच्छा, अगर यहाँ कोई भी शुल्क लिया जाता तो संभवतः इतनी ज़्यादा आपत्तियाँ नहीं आती, है ना। यहाँ लिखा जा रहा है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से आयोजित राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा की उत्तर कुंजी की करीब उनहत्तर हजार आपत्तियां आई हैं। अब इनके निस्तारण के बाद इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ में दायर याचिकाओं के निस्तारण के लिए आयोग की परेशानी का सबक बना हुआ है। लेखपाल के आठ हजार पचासी पदों के लिए इकतीस जुलाई 2022 को हुई परीक्षा हुई थी। दो लाख सैंतालीस हजार अभ्यर्थियों में से दो लाख बारह हजार आठ सौ तिरसठ अभ्यर्थी मौजूद रहे। एक अगस्त को आयोग ने उत्तर कुंजी जारी की, आपत्ति मांगे, जिसके बाद सौ प्रश्नों में से लगभग सभी प्रश्नों के उत्तर पर उनहत्तर हजार आपत्तियां आई। इस पर तीन प्रश्न के उत्तर गलत मानते हुए, देखिए हमने आपको पहले भी बताया था कि आपको दो से तीन नंबर कॉमन के तौर पर मिलने की प्रबल संभावना है। यहाँ चीज़ें वहीं आपके बीच में आ रही हैं, ठीक है। इस पर तीन प्रश्नों के उत्तर गलत मानते हुए आयोग ने उत्तर कुंजी जारी की है। आ, इसके इससे असंतुष्ट होकर अभ्यर्थी हाई कोर्ट चले गए। अब सभी याचिकाओं के निस्तारण होने के बाद आयोग अंतिम परिणाम जारी करेगा। इसके अलावा दिव्यांग अभ्यर्थियों के आरक्षण या आरक्षण वाली बात रही। यहाँ देखिए आपसे साफ तौर पर इस कॉलम में आपसे कहा जा रहा है कि भविष्य में अगर कोई भी परीक्षा यूपी ट्रिपल एस सी के तहत देखिए लिखा जा रहा है प्रति आपत्ति सौ रुपये शुल्क लेगा आयोग। भविष्य में होने वाले सभी परीक्षाओं के लिए आयोग उत्तर उत्तर कुंजी पर प्रति आपत्ति सौ रुपये शुल्क लेगा। इसके पहले आपत्तियां निःशुल्क दायर की जाती थी। आयोग का मानना है कि निःशुल्क होने वाली आपत्तियों में आपत्तियों में से कई प्रश्नों पर आपत्ति अनावश्यक दर्ज की जाती है। अच्छा, यहाँ आपने देखा, अब इसी के संदर्भ में हम आपको कोर्ट केस अपडेट से रूबरू कराते हैं। देखिए, आपके जो भी मामले कोर्ट में चल रहे हैं, आपकी फर्स्ट हियरिंग की डेट 18 नवंबर थी। देखिए, यहाँ सारी चीज़ें आपके बीच में देख पा रहे हैं, ठीक है। आपकी जो फर्स्ट हियरिंग की डेट थी वह अट्ठाईस अठारह नवंबर को थी और नेक्स्ट मीन्स अगली जो आपकी सुनवाई की तिथि रखी गई है वह 25 जनवरी को इस लेखपाल भर्ती परीक्षा के रिजल्ट पर सिंगल बेंच में सुनवाई आपकी होनी है, ठीक है। यहाँ सारी चीज़ें आप देख पा रहे हैं जो है। अच्छा, अब हम इसके संदर्भ में हम आपसे चर्चा करते हैं। अगर जाहिर सी बात है, आपने देखा इसमें साफ तौर पर लिखा गया था कि जब सारी आपत्तियों का निस्तारण हो जाएगा तो उसके बाद ही आपका रिजल्ट घोषित किया जाएगा। लेकिन कोर्ट केस में आपकी सुनवाई 25 तारीख को है, ठीक है, 25 जनवरी को है, तो जाहिर सी बात है कि अब आपके जो रिजल्ट की संभावनाएं फरवरी में घोषित होने की जताई जा रही थी वह कहीं ना कहीं धूमिल होती हुई चली जा रही है, ठीक है। अगर फाइनल डिसीजन कोर्ट का नहीं आ जाता है तो जाहिर सी बात है फरवरी की जो बातें थी वह पूरी तरह से निराधार हो जाएंगी, ठीक है। आपका जो रिजल्ट का इंतजार है वह आगे के लिए बढ़ता हुआ चला जाएगा। दो से तीन नंबर जो मिलने के संकेत आपके बीच में थे, कहीं ना कहीं अगर इस पर हम चर्चा करें तो प्रबल संभावनाएं हैं दो से तीन नंबर मिलने की। फिलहाल के लिए जब रिजल्ट आपका घोषित होगा तो उसके बाद सारी चीज़ें क्लियर हो पाएंगी, लेकिन यह मानकर चला जा रहा है कि कोर्ट के द्वारा आपको दो से तीन नंबर मिल सकता है, ठीक है। यहाँ जो पंद्रह हजार संदिग्ध का मामला है, कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो यह UP triple S C government dot in की वेबसाइट पर कोई भी ऐसी चीज़ें नहीं दी गई हैं कि इस भर्ती प्रक्रिया में पंद्रह हज़ार फ्रॉड पाए गए हैं, ठीक है। तो होता क्या है इनके साथ, अंदर बाहर की बातें आप कर रहे थे, ये अंदर होंगे कि बाहर होंगे, यह बात की बात है, यह आने वाले समय में तय हो पाएगा कि ये अंदर जाएंगे कि बाहर जाएंगे, ठीक है। कट ऑफ को लेकर झंझट खत्म। लगातार कट ऑफ का वीडियो आप मांगते हैं कि भैया इस लेखपाल भर्ती परीक्षा पर कट ऑफ को कितनी जा सकती है। देखिए, कट ऑफ का वीडियो हमने ऑलरेडी आपके बीच में प्रोवाइड कर रखा है, ठीक है। आप उस प्लीज़ उस वीडियो को देखिए, क्योंकि कट ऑफ का वीडियो बार बार आपको उसी मैटर पर देना अच्छा नहीं लगता। इस वजह से कट ऑफ के वीडियो को आप जाकर वीडियो की लिस्ट में जाइए, वहाँ पर कट ऑफ का वीडियो ऑलरेडी पड़ा हुआ है, आप उसे देख सकते हैं, ठीक है। तो आशा करते हैं आज की वीडियो से आप संतुष्ट होंगे। प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks, धन्यवाद।